हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कक्षा छः हिंदी की कार्यपत्रक 38 वर्कशीट 38 हल करेंगे, जो कि 23 फरवरी 2021 की है। आज की वर्कशीट का टॉपिक व्याकरण सर्वनाम भाग एक। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्यारे बच्चों, नीचे एक अनुच्छेद दिया गया है, आइए इसे पढ़ते हैं। रानी दसवीं कक्षा में पढ़ती है। रानी हॉकी की अच्छी खिलाड़ी है। रानी की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है और रानी को अपनी फीस माफ़ कराने के लिए प्रार्थना पत्र लिखना पड़ता है। कई बार रानी समय पर फीस भी जमा नहीं करा पाती। रानी से कहा गया है कि जब रानी का चयन राज्य स्तरीय टीम में हो जाएगा तब रानी की फीस माफ़ कर दी जाएगी। इस अनुच्छेद को पढ़कर अर्थ तो ठीक से समझ में आ रहा है, लेकिन कुछ अटपटा सा लग रहा है। असल में इस अनुच्छेद में एक संज्ञा शब्द रानी कई बार लिखा गया है, इस कारण यह अनुच्छेद लंबा और बोझिल हो गया है। आइए अब इस अनुच्छेद को पुनः पढ़ते हैं। रानी दसवीं कक्षा में पढ़ती है। वह हॉकी की अच्छी खिलाड़ी है। उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है और उसे अपनी फीस माफ़ कराने के लिए प्रार्थना पत्र लिखना पड़ता है। कई बार वह समय पर फीस भी जमा नहीं करा पाती। उससे कहा गया है कि जब उसका चयन राज्य स्तरीय टीम में हो जाएगा तब उसकी फीस माफ़ कर दी जाएगी। आपने देखा कि ऊपर लिखे अनुच्छेद में संज्ञा रानी के स्थान पर वह, उसकी, उसे, उससे, उसका, उसकी आदि शब्दों का प्रयोग हुआ है। अतः ये सभी शब्द सर्वनाम हैं। सर्वनाम यानी सबके लिए नाम। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। प्रयोग के अनुसार सर्वनाम के छह प्रकार हैं, जिन्हें छह भेद भी कहते हैं। पहला पुरुषवाचक सर्वनाम, जिसमें मैं, तुम, तू, आप। दूसरा निश्चयवाचक सर्वनाम, यह, वह। अनिश्चयवाचक सर्वनाम, इसके उदाहरण है कोई, कुछ। चौथा संबंधवाचक सर्वनाम, इसका उदाहरण है जो। प्रश्नवाचक सर्वनाम, उदाहरण कौन, क्या। छठा निजवाचक सर्वनाम, अपना। अब हम देखते हैं कि हमने क्या सीखा और समझा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में सर्वनाम शब्द छांटकर उनका भेद भी लिखिए। तो बच्चों, नीचे कुछ वाक्य दिए गए हैं, उनमें सर्वनाम शब्द छांटकर आपको उनके भेद लिखने हैं। चलिए पहला करते हैं। मैं कल जाऊंगा। इसमें मैं पुरुषवाचक सर्वनाम है, दूसरा, यह कलम मेरी है, यह निश्चयवाचक सर्वनाम है। तीसरा, बाहर कोई खड़ा है, कोई अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। चौथा, बाहर कौन खड़ा है, कौन प्रश्नवाचक सर्वनाम है। पांचवा, मैं अपने आप पढ़ लेता हूँ, मैं पुरुषवाचक सर्वनाम है। छठा, गांधी जी अपना काम स्वयं करते थे, अपना निजवाचक सर्वनाम है। सातवां, जिसको आपने बुलाया है वह आया है, वह निश्चयवाचक सर्वनाम है। आठवां, हम कल बाजार गए थे, हम पुरुषवाचक सर्वनाम है।
तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.